जो गर्मियों में आपके लिए रामबाण साबित होगी। के अंदर कौन सी गैस पड़ी हुई है आपको यहाँ दिख जाए। एक ऐसा स्कैम चल रहा है साहब, कुछ भी नहीं आता ना। कुछ लोग हैं ऐसे बेवजह का ऐसा काम निकालने की कोशिश करते हैं, कूलिंग कम करने लग जाए, आपको क्या करना होगा, एयर फ्लो को कर दीजिए, भले आप इस तरह से बकेट में ले सकते हो। अब आप यहाँ पे फील करेंगे कूलिंग ऐसी होगी बिल्कुल चिल्ड। हेलो फ्रेंड्स, जैसे ही गर्मियों में पारा थोड़ा सा ऊपर चढ़ता है, अच्छी अच्छी गाड़ियों का एसी काम करना छोड़ जाता है। आपको लगता है गाड़ी को AC service की ज़रूरत है, एसी में सर्विस कराने जाते हैं, पता चलता है साहब Gas TopUp कर लेंगे ना, एसी की कूलिंग अच्छी हो जाएगी। आखिर इसके पीछे रीज़न क्या होता है, गैस आखिर चली कहाँ जाती है, आपको ये टॉपअप करवाना चाहिए या नहीं करवाना चाहिए, और कराना चाहिए तो कितने टाइम बाद कराना चाहिए, और क्या वो रीज़न एक्चुअल में गैस ही होती है जिसकी वजह से आपकी कूलिंग कम हो रही होती है। सारी चीज़ें इस वीडियो में होंगी। और हाँ, साथ में एक ऐसी ट्रिक भी आपके साथ शेयर करूंगा जो गर्मियों में आपके लिए रामबाण साबित होगी। एसी जब आपका थक जाए काम करते करते, कूलिंग बिल्कुल ना करने लगे, पारा बहुत ज़्यादा चढ़ जाए, आपको बस वो ट्रिक अप्लाई करनी है और एसी तुरंत चिल्ड हो जाएगा, काम करने लगेगा बिना एक रुपए खर्च किए। तो, तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। चलिए मेरे साथ इंजन में मैं थोड़ा सा आपको समझा देता हूँ। अब देखिए, जब भी आप जाते हैं एसी वालों के पास तो एसी वाले कुछ इस तरह की पाइपलाइन में एक मीटर लगाते हैं। मीटर लगाने के बाद आपको बोलते हैं साहब गैस कम हो गई है गाड़ी की, गैस चली गई और आपको गैस डालनी होगी। तो मैं आपको बता दूं गैस आखिर जाती कहाँ है, उसके लिए छोटा सा आपको एक कॉन्सेप्ट समझना होगा। देखो जी, हमारे एसी का जो सिस्टम होता है, इसके नीचे यहाँ पर एक लगा हुआ है कंप्रेसर जो कि रन कर रहा है, उसका काम है गैस को कंप्रेस करना। यहाँ से लाइन निकली, आगे लगा हुआ है गाड़ी के यहाँ पे कंडेंसर, जिसका काम है उस गैस को ठंडा करना। अब गैस जब यहाँ से निकलती है तो यहाँ से चली जाती है सीधे ये आपके केबिन के अंदर। केबिन के अंदर जाने के लिए यहाँ लगा होगा, केबिन के अंदर यहाँ से एंटर करती है और ये लगा हुआ है एक्सपेंशन वॉल जो हमारी गैस को एक स्प्रे के रूप में अंदर भेजता है। और इसके अंदर डैशबोर्ड के नीचे यहाँ लगी है कूलिंग कॉइल, वहाँ से जब हवा होके गुजरती है तो हमारी वेंट से ठंडी हवा आती है। शॉर्ट में समझा दिया मैंने, वैसे डिटेल में एक वीडियो बना रखी है मैंने, आप देखेंगे तो समझ जाएंगे। एसी सिस्टम आपको समझ में आएगा तो अननेसेसरी कहीं भी बेवकूफ़ नहीं बनेंगे, कोई एक्स्ट्रा पैसे नहीं लेगा। अब देखिए इस सिस्टम के अंदर ये जो लाइन दिख रही है आपको, इन लाइन के अंदर रन करती है फेरॉन गैस, और वो गैस अलग अलग होती है। आपकी कार के अंदर कौन सी गैस पड़ी हुई है आपको यहाँ दिख जाएगा। ये देखिए स्टिकर लगा हुआ है, use R A thirty four A only. अब ये जो गैस है पूरी एक लीक प्रूफ सिस्टम के अंदर रन करती है, कहीं भी लीकेज नहीं होता। और दूसरी चीज़ आपको बता दूं, एसी की गैस कभी भी गाड़ी कंज्यूम नहीं करती। आपको लगेगा गैस डाली थी कम हो गई, इतना टाइम हो गया कम हो गई होगी, बिल्कुल भी नहीं, गैस कंज्यूम नहीं होती है। तो एक सवाल का जवाब तो यही हो गया कि हर साल आप जाते हैं सर्विस के लिए, हर साल कोई बोल देता है साहब गैस कम हो गई है गैस डलवा लीजिए। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता, हर साल आपको Gas TopUp की ज़रूरत नहीं पड़ती।
कब पड़ती है ज़रूरत वो भी आपको बताता हूँ, लेकिन उससे पहले आप ये समझ लीजिए, अगर गैस आपकी नहीं है, एक्चुअल में नहीं है, ऐसा नहीं कि हर बार Gas TopUp की ज़रूरत नहीं होती है, कभी जेन्युइन भी ऐसा होता है कि साहब वाकई में गैस नहीं है गाड़ी के अंदर और कूलिंग नहीं कर रही है। अगर वाकई में गाड़ी के अंदर गैस नहीं है तो ज़रूरी है कि गाड़ी के अंदर कहीं ना कहीं लीकेज ज़रूर होगा, सिस्टम में लीकेज होगा। कई बार ये लीकेज क्या होता है, इन जॉइंट्स पे हो जाते हैं। ये आप देख रहे हैं ये पाइप जुड़ा हुआ है, इसके बीच में रबर की सील होती है और वो सील डैमेज होती है तो उस बार उस समय भी ये थोड़े बहुत लीकेज हो जाते हैं। और कई बार तो बहुत माइनर लीकेज होते हैं। लीकेज जैसे कि आपकी कूलिंग कॉइल के अंदर हो गया, कूलिंग कॉइल अंदर लगी है यहाँ से अंदर डैशबोर्ड के नीचे, उसमें अगर लीकेज हो गया उसको फाइंड करना बहुत मुश्किल होता है, धीरे धीरे गैस लीक करती है। लेकिन कितना भी धीरे लीक करे, एक दिन में, दो दिन में, चार दिन में, पाँच दिन में वो गैस लीक करके ख़त्म हो जाएगी। ऐसा नहीं कि एक साल तक वो लीकेज चलता रहेगा और एक साल बाद आपको ज़रूरत पड़ेगी Gas TopUp करने की। हाँ, एक कंडीशन है जहाँ पे आपको टॉपअप करना पड़ जाता है गाड़ी में, वो कब? आप समझ लीजिए गाड़ी आपने ली नहीं और वो पाँच साल छः साल करीब चला ली आपने, पाँच छः साल बाद अगर थोड़ा बहुत टॉपअप मांग रही है गाड़ी तो वो एक तरह का उसको टॉलरेट किया जा सकता है, ठीक है जी, इतना बहुत तो हो सकता है। लेकिन एवरी ईयर हर साल आप जा रहे हैं और हर साल बोल रहे हैं कि साहब अभी फिर से गैस पड़ेगी, अभी फिर से गैस पड़ेगी, तो ये कतई गलत है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। अब एसी सर्विस के जो एक्चुअल पार्ट होते हैं वो क्या-क्या होते हैं वो बता देता हूँ। देखिए एसी सर्विस में जो किया जाता है, कंप्रेसर, इसके अंदर कुछ भी आप नहीं कर सकते, जो जैसा है वैसा ही रहेगा, इसको ऐसे सर्विस की ज़रूरत नहीं। जब इसकी सर्विस होगी मतलब इसकी गैस पूरी निकलेगी, निकलने के बाद इसके अंदर ऑयल फिल होगा, फिर दोबारा से नई गैस भरी जाएगी। और गैस भरने से पहले ज़रूरी होता है पूरे सिस्टम को अच्छे से वैक्यूम करना। सिस्टम के अंदर सिर्फ और सिर्फ फेरॉन गैस होनी चाहिए, कोई मॉइस्चर नहीं, कोई एयर नहीं। और जब कई बार गलती होती है, कई, कई बार आप लोग गलत जगह पे एसी का काम करवा लेते हैं, तो वहाँ पे वो लोग ध्यान नहीं रखते छोटी-छोटी चीज़ों का और थोड़ी बहुत एयर अंदर चली जाती है। छोटी-छोटी गलतियाँ कहाँ होती हैं, आपने देखा होगा गैस फिल करने के लिए एक पाइप का यूज़ किया जाता है, लेकिन बहुत सारे लोग उसको कंसीडर नहीं करते, वो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए मान लीजिए कि ये गैस फिल करने के लिए पाइप है और आपको पता है कि इस एसी सिस्टम के अंदर सिर्फ और सिर्फ गैस होनी चाहिए, बिल्कुल भी एयर नहीं होनी चाहिए, मॉइस्चर नहीं होना चाहिए। तो अब आप देखिए अगर मैं इस पाइप से गैस भर रहा हूँ, यहाँ पे मैं लगा देता, तो इस पाइप के अंदर जब कुछ भी नहीं है, ये पाइप खाली है, लेकिन एयर इसके अंदर है। गैस डालने से पहले जो समझदार लोग होते हैं इसके अंदर की एयर को भी रिमूव करते हैं। कैसे कैसे किया जाता है किसी दिन एक डिटेल में बता दूंगा आपको, लेकिन इतना समझ लीजिए कि अगर आपके सिस्टम के अंदर एयर है, एसी का परफॉर्मेंस अच्छा नहीं होगा, कूलिंग आपको अच्छी नहीं मिलेगी। सर्विसिंग के पॉइंट्स, कंप्रेसर में आप कुछ नहीं कर सकते, लगा हुआ आगे कंडेंसर, कंडेंसर को क्या करना होता है, सिर्फ इसको करना होता है क्लीन। ऑलरेडी एक मैंने वीडियो बना रखी है, चाहेंगे तो वो जाके देख लीजिएगा। इसको क्लीन किया जाता है। इसके बाद डैशबोर्ड के नीचे लगी है यहाँ पे कूलिंग कॉइल, उससे पहले एक फिल्टर, फिल्टर क्लीन करेंगे, कूलिंग कॉइल क्लीन करेंगे। और कई बार फोमिंग से इस वेंट को भी क्लीन कर दिया जाता है ताकि आपको अननेसेसरी स्मेल ना आए या फिर जो डस्ट के पार्टिकल्स इसके अंदर ट्रैप हुए होते हैं वो साफ हो जाते हैं। इसके अलावा एसी सर्विस में और कुछ भी नहीं है, सिर्फ ये दो कॉइल की क्लीनिंग है, एक आगे कंडेंसर और एक अंदर कूलिंग कॉइल।
कंप्रेसर में आप कुछ नहीं कर सकते, लाइन को आप नहीं छेड़ सकते, एक्सपेंशन वॉल को आप कुछ भी नहीं कर सकते, ठीक है जी। तो ये होती है इसकी सर्विस। हर बार टॉपअप नहीं होता है क्योंकि एसी सिस्टम में गैस कंज्यूम नहीं होती है, ये आप नोट कर लीजिए। और एक मुद्दे की बात, अगर जो गैस आपकी कंपनी से गाड़ी के अंदर डल के आई है, कोशिश कीजिए कि जितना लंबे समय तक बिना टॉपअप के उसको चला सकते हैं, क्योंकि जो क्वालिटी उसकी है आपको बाद में दोबारा नहीं मिलेगी। क्योंकि कंपनी में जब गैस फिल की जाती है, एक तो ओरिजिनल गैस होती है, वो आपको मार्केट में जल्दी ढूंढने से मिलती नहीं है। दूसरा, सिस्टम को पूरा कंप्यूटराइज्ड वैक्यूम किया जाता है, कितना लेवल होना चाहिए वो पूरी चीज़ों का पैरामीटर ध्यान में रख के तब इसके अंदर गैस फिल की जाती है। लेकिन अगर आपकी नई गाड़ी है, थोड़ा बहुत आपको डाउट हो रहा है कि कूलिंग कम हो रही है, ये हो रहा है, तो Gas TopUp करने से बचिए, गैस वाले सिस्टम को छेड़ने मत दीजिए। इतना ज़रूर कर सकते हैं, कंडेंसर को क्लीन करा लीजिए, कूलिंग कॉइल को क्लीन करा लीजिए। और एक पॉइंट याद रखिए, कई बार हमारी कार का इंजन ओवरहीट हो रहा है, रेडिएटर सही से काम नहीं कर रहा है, या फिर इसके पीछे लगा हुआ ये फैन, ये दोनों कंडीशन में काम करता है, जब आप एसी चलाते हैं तब भी और जब आपकी कार हीट हो जाती है तब भी। अगर ये फ़ैन सही से काम नहीं कर रहा है उस कंडीशन में भी आपका एसी सही से काम नहीं करेगा, या इंजन ओवरहीट हो रहा है उस कंडीशन में भी एसी सही से काम नहीं करेगा। ज़रूरी नहीं कि हर बार आपकी गैस कम हो गई है और गैस ही टॉपअप करनी। और Gas TopUp एक ऐसा स्कैम चल रहा है साहब, कुछ भी नहीं आता ना, ठीक है, Gas TopUp करा लीजिए, हो जाएगा। आपका एक वायर का भी इशू होगा, वायर जोड़ दिया, Gas TopUp करा लीजिए, हो जाएगा। और ऐसा मैं हर किसी के लिए नहीं बोल रहा हूँ, बहुत सारे लोग अच्छे हैं, ईमानदारी से काम करते हैं। कुछ लोग हैं ऐसे जो बेवजह का ऐसा काम निकालने की कोशिश करते हैं। और मैं जो वीडियोस बनाता हूँ इसलिए बनाता हूँ ताकि जो कस्टमर है, जिसकी गाड़ी है, कम से कम वो अवेयर रहे, होता क्या है क्या नहीं होता, थोड़ा बहुत नॉलेज होगा तो क्रॉस क्वेश्चनिंग कर सकता है कम से कम। यहाँ तक तो हो गया। अब मैं आपको बता दूं एक रामबाण, जब आपका एसी कभी काम सही से ना करे, कूलिंग कम करने लग जाए, आपको क्या करना होगा। अब देखिए, जब आपका एसी कूलिंग कम करने लगा, आपको कूलिंग बूस्ट करनी है। और ऐसा तब होता है मोस्टली जब आप ट्रैफिक में फंसे हुए हैं, बहुत लंबी गाड़ी चल गई, आप देख, देखते हैं धीरे धीरे कूलिंग कम हो जाती है, वो इफेक्ट नहीं आता। तो उस टाइम पे आपको क्या करना होगा, देखिए पहले तो इंजन स्टार्ट कर लीजिए आप। Engine start, gear neutral position में, एयर फ्लो को कर दीजिए नंबर दो पे, ठीक है, और इसको सर्कुलेशन मोड में रहने दीजिए। ये सर्कुलेशन मोड में आ गया। अब इसके बाद एसी का कंप्रेसर ऑन कर दीजिए। कंप्रेसर ऑन हो गया, आपको फील भी आ गया, इंजन ने हल्का सा वाइब्रेशन ले लिया। अब आप चलिए मेरे साथ बाहर, अब दिखाता हूं आपको मेन ट्रिक। अब देखिए एसी कंप्रेसर ऑन हुआ, आप देखोगे वो फैन चलने लगा, देख रहे हो फैन चल रहा है। बस अब आपको पानी लेना है, भले आप इस तरह से बकेट में ले सकते हो या कुछ नहीं, रास्ते में बोतल है तो बोतल में पानी भर सकते हो। ये लिया मैंने पानी और यहाँ कहाँ डालना है आपको, ये देख रहे हैं कंडेंसर, ये इस पे आप जब ऐसे पानी डालेंगे तो आपको ऐसे आवाज आएगी जैसे पंखे से पानी टकरा रहा है। बिल्कुल वो सही है, आना चाहिए क्योंकि पानी सक्शन से अंदर जा रहा है और पूरा रास्ता साफ कर रहा है वो। इसी तरह से नीचे जितना तक आप डाल सकते हैं।
अच्छे से डाल दिया आपने। अब आइए अंदर, अब दिखाता हूँ आपको। जैसे ही आपने पानी डाल दिया, अब आप यहाँ पे फील करेंगे कूलिंग ऐसी होगी बिल्कुल चिल्ड, मतलब लगभग इसके अंदर हाफ का फर्क आ जाता है। इस ट्रिक को एक बार यूज़ कीजिएगा, यूज़ करके नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता के जाइएगा कि आपके लिए यूज़फुल साबित हुई या नहीं। और बाकी इस वीडियो में मैंने जो एसी से रिलेटेड आपको इन्फॉर्मेशन दी, अगर अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करके जाइएगा। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। Thanks for watching.